अब ये मार्गदर्शक बन चुके हैं।
और ये बनने वाले हैं कि मैं मार्गदर्शक के रूप में बता रहा हूं, एक्टिव पॉलिटिक्स।
दोस्तों नमस्कार। राजनीति के अंदर आपकी जो कही हुई बात होती है वो कभी बेमायने नहीं होती। राजनीति के अंदर खासकर, हालांकि कही हुई बात का मायना तो हर जगह होता है, लेकिन राजनीति में कही गई बात का कई मायने होते हैं। राजनीति में कही गई बात कई संदेश देती है और उसका संदेश बहुत दूर तक जाता है। खासकर राजनीति के अंदर जब नेता लोग बोला करते हैं तो भले ही लगता तो ये हो कि हंसी ठिठोली में बोल रहे हैं, लेकिन उसके पीछे कोई गूढ़ अर्थ भी छुपा होता है। आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि अभी दो दिन पहले हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष उदयभान जी और हरियाणा कांग्रेस के सीएलपी लीडर यानी कि विधानसभा में विपक्ष के जो नेता हैं bhupinder singh hooda, haryana के पूर्व मुख्यमंत्री, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मीडिया के लोगों से रूबरू हुए। मकसद ये था कि कांग्रेस जो यानी कि hooda साहब और चौधरी उदयभान जो, क्योंकि कांग्रेस के अंदर भी आजकल इतना कुछ है, कई गुट हैं, तो पता नहीं चलता किसके लिए कह रहे हैं। ले, लेकिन जो ये बात मैं आपको बता रहा हूं, ये कांग्रेस का चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और चौधरी उदयभान, ये दोनों बड़े नेता, इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर deepender hooda भी थे, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर चौधरी वीरेंद्र सिंह भी थे, बांगर चौधरी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वरुण मुलाना भी थे और तमाम नेता भी उस बैठक के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। मकसद था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का कि चौधरी उदयभान और hooda साहब के नेतृत्व में कांग्रेस निकालेगी यात्रा। उस यात्रा के जो रथ यात्रा निकलेगी उसके सारथी bhupinder singh hooda तो होंगे ही, उनके साथ में चौधरी उदयभान, दीपेंद्र हुड्डा और बाकी तमाम कांग्रेस के नेता भी होंगे। और यात्रा जो निकाली जाएगी उसके जरिए हरियाणा की सरकार से, जो हरियाणा की सरकार है कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी की जो 10 साल से सरकार चल रही है, इस सरकार से कांग्रेस जवाब मांगेगी। एक लोगो लॉन्च किया कांग्रेस ने उस दिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर और कहा कि हरियाणा मांगे हिसाब, यानी कि 10 साल का हिसाब। मैंने अपने एक वीडियो में आपसे कहा था कि हिसाब तो मांगे ही जाते हैं, लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो मुख्य बात थी जिस पर आपसे मैं कह रहा हूं कि कही गई बात के मायने होते हैं और वो दूर तक जाती है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जब चौधरी उदयभान ने संबोधन के लिए आमंत्रित किया बांगर चौधरी को, चौधरी वीरेंद्र सिंह को, तो उनका परिचय कुछ यूं कराया कि चौधरी वीरेंद्र सिंह पुराने नेता हैं। कहा कि उनका 5 दशक का अनुभव है, यानी कि 50 साल का, और उसमें से 40 साल का अनुभव तो कांग्रेस का है, और हंसते हुए कहा कि 10 साल का अनुभव भारतीय जनता पार्टी का है। चौधरी वीरेंद्र सिंह 10 साल बीजेपी में रहकर आए हैं।
चौधरी उदयभान ने कहा कि वो मार्गदर्शन करेंगे। अब इस बात पर मजा लिया, चुटकी ली, या आप ये कहें कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी भी बीच में आए और अपनी बात रख गए। उन्होंने कहा कि मार्गदर्शक बन गए ये, मार्गदर्शक चौधरी वीरेंद्र सिंह के लिए। और वीरेंद्र सिंह भी कम नहीं है, खांटी नेता है। वीरेंद्र सिंह ने तुरंत मोर्चा संभाला, जैसे ही माइक पकड़ा तो कहा कि ये होने वाले हैं मार्गदर्शक, यानी कि hooda साहब मार्गदर्शक होने वाले हैं। साथ में ये भी कहा कि मैं तो एक्टिव पॉलिटिशियन हूँ, एक्टिव पॉलिटिक्स में हूँ, यानी कि सक्रिय हूँ पूरी तरह से। आप सुनिए इस पंद्रह सेकंड के इसके जो इनका आपसी जो बातचीत थी।
मार्गदर्शन हमेशा बहुत बहुत ही बेहतर उनका रहा है, तो वो भी अपने कुछ विचार रखेंगे, उसके बाद hooda साहब और फिर उसके बाद आपसे सवाल लेंगे। अब ये मार्गदर्शक बन चुके हैं
और ये बनने वाले हैं कि मैं मार्गदर्शक के रूप में बता रहा हूं, एक्टिव पॉलिटिक्स में।
तो आपने सुना इसके अंदर उदयभान जी ने कहा कि मार्गदर्शक मार्गदर्शन करेंगे, यानी कि उन्होंने तो एक शब्द पीछे कहा कि मार्गदर्शन करेंगे, और hooda साहब ने कह दिया मार्गदर्शक हो गए, और चौधरी वीरेंद्र सिंह ने कह दिया कि मार्गदर्शक ये होने वाले हैं। पहले आपको मैं बता दूं कि ये मार्गदर्शक की बात जो चली है, गंभीरता जब ज़्यादा इसमें चली है तो ये तब से ज़्यादा है जब से भारतीय जनता पार्टी के अंदर नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बने 2014 में, और उन्होंने प्रधानमंत्री बनने के बाद में लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी जैसे जब बड़े नेताओं को मार्गदर्शक मंडल में भेज दिया। तब से राजनीति के अंदर चुटीले अंदाज में जिनकी कहीं छुट्टी होनी हो उनको मार्गदर्शक कह दिया जाता है। यह मकसद था कहने का। और जो चौधरी वीरेंद्र सिंह ने कहा, बांगर चौधरी ने, आपको मैं ध्यान दिला दूं कि बांगर चौधरी ने 2014 के चुनाव से ठीक पहले, 2014 के विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की थी, बीजेपी में शामिल हो गए थे। अमित शाह के नेतृत्व में उनकी एक बड़ी रैली हुई थी उस समय, और भारतीय जनता पार्टी में जाने के बाद राज्यसभा का सदस्य बनाया गया चौधरी वीरेंद्र सिंह को, और जो उनको कांग्रेस में 40 साल नहीं मिला था वो उनको भारतीय जनता पार्टी में मिल गया। वो केंद्र सरकार के वजीर बन गए, मोदी सरकार के वजीर बने, कैबिनेट मंत्री, भारी भरकम ठीक ठाक उनको मंत्रालय मिले। 2014 से 2019 मोदी की कैबिनेट के अंदर वो मंत्री रहे, केंद्र सरकार के वजीर।
और 2014 के विधानसभा चुनाव में भी प्रेमलता जो उनकी धर्मपत्नी है चौधरी वीरेंद्र सिंह की, उनको भारतीय जनता पार्टी ने उचाना से विधानसभा का टिकट दिया, वो विधायक भी बनी। हालांकि उन्हें तो कोई पोर्टफोलियो मंत्रिमंडल में नहीं मिला, लेकिन चौधरी वीरेंद्र सिंह लगातार केंद्र की राजनीति में सक्रिय रहे, लुटियन जोन में उनकी पूरी धमक रही। और उसके बाद में 2019 के चुनाव से पहले जब लोकसभा का चुनाव आया तो उससे पहले चौधरी वीरेंद्र सिंह ने भारतीय जनता पार्टी के आला कमान के साथ में एक डील कर ली। और वो डील ये हुई कि मैं तो पद छोड़ देता हूं और मेरे बेटे को ले लिया जाए, क्योंकि बीजेपी के अंदर कहा जाता है कि एक परिवारवाद वाली राजनीति को वो कम असर देते हैं ये, लेकिन उसके अंदर बात जरूर जाएगी कि जब चौधरी वीरेंद्र सिंह खुद सेंट्रल मिनिस्टर थे और उनकी धर्मपत्नी को विधायक एमएलए बनाया गया, तो वो परिवारवाद वाली बात वहां मेरे हजम नहीं होती है कि ये कैसा परिवारवाद, जब एक ही परिवार के पति पत्नी अगर सांसद और विधायक थे, केंद्र के मंत्री और सूबे में विधायक। खैर, भारतीय जनता पार्टी से उनकी जो डील हुई वो ये हुई कि उनके बेटे को सांसद बना दिया जाए, लोकसभा का टिकट दे दिया जाए और मैं अपनी दावेदारी छोड़ देता हूं। चौधरी वीरेंद्र सिंह का राज्यसभा का कार्यकाल पूरा हो गया था, उनको वहां से उन्होंने अपने स्वेच्छा से अपना समर्पण कर दिया और चौधरी वीरेंद्र सिंह के बेटे बृजेंद्र सिंह 2019 के चुनाव में हिसार से सांसद बन गए बीजेपी की टिकट पर। और धर्मपत्नी को फिर से टिकट मिला, लेकिन वो विधानसभा का चुनाव हार गई। और बस यहां से एंट्री हुई, जिसके बाद में चौधरी वीरेंद्र सिंह को धीरे धीरे दूर हो जाना पड़ा भारतीय जनता पार्टी से। हालांकि वो समय तो उसमें लग गया साढ़े चार साल, हुजूर आते आते बहुत देर कर दी, छोड़ी तो सही, बीजेपी छोड़ी उन्होंने और कारण बने दुष्यंत चौटाला। लेकिन बड़ी मजे की बात यह है कि दुष्यंत चौटाला के चलते जब भारतीय जनता पार्टी छोड़ी चौधरी वीरेंद्र सिंह ने, बांगर चौधरी ने, उनके बेटे बृजेंद्र सिंह ने पहले छोड़ दी। इधर चौधरी वीरेंद्र सिंह ने भाजपा छोड़ी और उधर भाजपा और दुष्यंत चौटाला का गठबंधन टूट गया। खैर, ये इतिहास की बातें हैं और इतिहास से भविष्य का निर्माण होता है। चौधरी वीरेंद्र सिंह जब पहुंच गए कांग्रेस के अंदर, तो कांग्रेस में जाकर के एक बार फिर बात आई, क्योंकि चौधरी वीरेंद्र सिंह पहले कांग्रेस में रहे थे। कांग्रेस में रहते हुए उनके कभी चौधरी भजनलाल के साथ छत्तीस का आंकड़ा रहा था और उसके बाद चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ छत्तीस का आंकड़ा रहा। हालांकि bhupinder hooda और वीरेंद्र सिंह जो बांगर चौधरी हैं, ये ममेरे फुफेरे भाई हैं, लेकिन दोनों की पटरी कभी बैठी नहीं। जब चौधरी वीरेंद्र सिंह की दूसरी बार जो पारी शुरू हुई कांग्रेस के अंदर, अब 2024 के हाल के लोकसभा चुनाव के ऐलान से पहले, तो लगा ये कि एक तीसरा धड़ा बन जाएगा। लेकिन चौधरी वीरेंद्र सिंह पहले कभी कदम ताल करते दिखे वो कुमारी सैलजा गुट के साथ में। पहली बार उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस और साझा की hooda साहब के साथ, और पहली ही प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मार्गदर्शक और मार्गदर्शक बनने की बातें सामने आ गई।
अब बड़ी बात यह कि आखिर चौधरी वीरेंद्र सिंह ने जो कहा hooda साहब के लिए कि ये मार्गदर्शक होने वाले हैं, बनने वाले हैं, ये उन्होंने किसी गंभीर सोच के साथ कहा या चलती बात में चल पड़ी कि जैसे उन्होंने कहा वैसे उन्होंने कह दिया? क्योंकि कांग्रेस की राजनीति के अंदर भी अब मार्गदर्शक वाली बात तो चल पड़ी है, और कांग्रेस के अंदर भी आप मान लें कि लोकसभा चुनाव में पूरा सैकड़ा तो नहीं हुआ, लेकिन निन्यानवे का फेर जरूर जुड़ गया कांग्रेस के साथ में, निन्यानवे सांसद बन गए। आज जो विधानसभाओं के उपचुनाव हुए हैं, इससे भी राहुल गांधी, सोनिया गांधी कांग्रेस वाले बल्ले बल्ले होंगे आज भी, यानी कि चढ़ती कला पे हैं फिलहाल तो। तो कांग्रेस के अंदर भी अब वो सब कुछ चल सकता है आने वाले समय में, और हुआ भी पिछले दिनों जब हिमाचल प्रदेश में वीरभद्र सिंह की धर्मपत्नी प्रतिभा यानी कि रानी साहिबा और उनके फिर बेटे विक्रमादित्य जब सामने आने लगे तो उनको भी कह दिया गया कि आप भी मार्गदर्शक हो सकते हो एक तरह प्रतिभा सिंह जी को, और सुक्खू के मामले में कोई समझौता नहीं किया। इस लिहाज से चौधरी वीरेंद्र सिंह का कहना ये दूर तक मायने रखने वाली बात है। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या चौधरी वीरेंद्र सिंह की बात के यानी कि hooda साहब मार्गदर्शक होने वाले हैं, इसके कोई मायने हैं और या फिर चलती बात में बात कहना? आपको क्या लगता है कि हरियाणा के अंदर कांग्रेस का प्रदर्शन अब की बार कैसा रह सकता है, और अगर कांग्रेस स्पष्ट बहुमत से आगे निकली तो फिर के क्या कांग्रेस का नेतृत्व हरियाणा में कौन करेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।